हलो दोस्तों मैं हूँ रागवेंदर आप सभी का competition community में स्वागत करता हूँ हम लोगोंने last class में महिला बाल विकास सम्मंधित जो विभागी योजनाये हैं उस पर हम चर्चा कर रहे थे और इसको हम लोग तीन section में बाठ कर पढ़ने वाले थे जिसमें हम लोगों की पहली रासरकार की योजनाये एक आपका जो संस्थाओं हैं उसके बारे मां और केन सरकार की योजनाये देखने थे तो जो विभागी संस्थाओं है हम लोगोंने पहले उसको start किया थे चुकि वो छोटा topic था उसमें हम लोगों नारी निकेतन को पढ़ लिया था रहने के लिए वो चार चीजे थी जो बची हुई चीजे हैं आज उस पर हम लोग चर्चा करते हैं सबसे पहले हम लोग नारी निकेतन देखे थे उसके बाद अग नेक्स्ट जो है बाल ग्रे ठीक है तो यह समझना है कि यह बाल ग्रे क्या है यह कैसी किस प्रकार की संस्था है तो सबसे पहले हम समझते है कि बाल ग्रे क्या है तो देखें यह जो बाल ग्रे है इसमें प्रवेश जो है अठारा वर्स तक ही मिल पाता है ठीक है अठारा वर्स तक कि बालक और बालिकाओं को बालक और बालिका को प्रवेश दिया जाता है तो पहला पॉइंट्स आपको की पॉइंट्स के रूप में इसको याद रखना है कि यह जो बाल ग्रे है इसमें किसको प्रवेश दिया जाएगा तो 18 साल के जो बालक और बालिकाय हैं, उनको प्रवेस दिया जाएगा, ठीक है, और इसमें किया क्या जाएगा, तो इसमें सबसे पहले क्या काम होगा, तो ये जो बालक को का प्रवेस होगा, इनको आवास प्रवाइट किवाए जाएगा, आवास सुनिशित किया जाएगा, भोजन दिया जाएगा, ठीक है, जो चीजी common है, जैसे आवास है, भोजन है, कपड़े हैं, और साज साज समाजी को और सैक्षरी कृप से उनको ससक्त बनाया जाएगा, ताकि वो आगे समाज में अपने कारी को, अपने जीवन को अच्छे से चला सके, यार जखेगा, इनको क् सैक्षरी कृप से ससक्त बनाया जाएगा, तो इसको याद रखेगा, एक और बात आपको याद रखनी है, यह जो बालगरे है, ठीक है, रामसिस पस्टे बालगरी, तो बालगरी कहा कहा है, तो हमारे चप्टिस गड़ में, बालगरी है, पांच जगह पे है, यह कोशन आपके आ सकते हैं, पहला तो यह अठारा वर्स तक को प्रविस्ट देना है, और दूसरा जो है आपको, इसमें कितने हैं, तो बालगरी के संख्या भी वर्तमान में अठारा है, तो देखिए तो अठारा कौन-कौन से है, तो बाजू में हो गया आपका दुर्ग, शरी, राजनांद गाउं नहीं है, कवर्धा के बाद सीधा आजाएंगे दुर्ग, दुर्ग के बाजू में आपका रायपूर, यह बिलासपूर और यह जगबलपूर, यह नहीं, यह जो बालगरे है, यह पांच जिलों में भी संचा इसको आपको याद रखना है यह फैक्ट को कित्ते जिले हैं तो देखे एक बार और देख लें सबसे पहला ब्लास्ट पूर इधर हो जायेगा आपका आपका कवर्धा कवीध्धाम नीचे में दुर्ग जर बाजु में रायपूर और नीचे सबसे नीचे बस्तर में आपका जगदलपूर इसमें एक और फैक्ट याद रखेगा इसमें से जो दो बालग्रे हैं वो जो है वो बालिकाओं के लिए ठीक है इसमें से पहला आपका बिलास्पूर है बिलास्पूर और दूसरा जो है वो रायपूर का है तो रायपूर और बिलास्पूर इसमें किसके लि जिसमें बालक रहकर भोजन आवास के साथ साथ समाजी को साश्रीक सीविधा लेकर समाज में क्या कर सकते हैं आगे बढ़ सकते हैं तो यह की पॉइंट्स आपको या रखनें दो तीन की पॉइंट से निकल रहा है तो बाल ग्री ऐसे याद रखेगा उसके बाद नेक्स जो संस्था है देखो इसमें अगर आपको देखें तो यह नोर्स आपको मिल जाएंगे आप इससे भी पढ़ सकते हैं स्क्रीन सॉट ले तो इसको याद रखेगा option में ऐसे देखे पूछ देगा कि कौन सा इसमें से नहीं है तो यह आपको याद रखना है उसके बाद देखे इसके बाद next आता हमारा कौन सा मातरी कुटिर में आप याद रखेगा यह बहुत ही प्यारा concept है मातरी कुटिर में सरकार क्या करती है अनाथ जो बच्चे होते हैं, ध्यान देंगे, मातरी कुटीर में कुन बच्चों को सामिल किया जाएगा, अनाथ बच्चों को, जो अनाथ बच्चे होते हैं, वो होंगे, और साथ साथ, निराशृत मा होंगे, निराशृत मा होंगे, तो यहां दो लोग होंगे, एक अनाथ बच्चे दो-चार अनाथ बच्चों को लिया जाता है और साथ-साथ एक निराशित मा होगी और एक परिवार के रूप में इसको डेवलप किया जाता है विकास किया जाता है ताकि बच्चे जो है वो अपना सर्मांगीर विकास कर सके मा की छर्तचाया में ठीक है बच्चों क आपको बता देता हूँ, अनाथ बच्चो और निराश्रिक महिला को एक परिवार की रूप में, एक इकाई की रूप में क्या करना है, का गठन करना है, ताकि ये दोनों का भाला हो सके, आप इसको समझें, दोना का भाला परिवारी क वाता और निर्मित करना है, ताकि धात्री मा कहने का मतलब है जो गोदली हुँ मा होती है उसका जो धात्री मा वो महिलाओक बच्चों को श्नेह मिल सके जो बच्चे है वो मा का प्यार पा सके धात्री मा के माध्यम से तो याद रखना इसमें क्या आगए धात्री मा का कंसिप्ट आता है इसमें कून मिल तो आपको धात्री मा होगी हो जात्री मा कहने का मतलब हुआ गोदली हुई मा गोदली हुई हुई ठीक है गोदली तो यह धात्री मा का concept किस में आता है तो मात्री कुटिर में आता है इसको थोड़ा सा याद रखना है इसके बाद देखे इसमें कौन-कौन से जिले हमारे सामिल है तो थोड़ा सा याद रखेंगे फिर एक मैप बनाना है छतिस गड़ के देखिए एक तो होगा आपका राजनांद गाउं इसके बाजी में होगा दुर्ग इधर होगा आपका बिलासपुर और इधर होगा आपका जगदलपुर ठीक है चार जिले तो कितने जिले सामिल होगे तो चार जिले इसमें सामिल किये गए है कौन-कौन से सामिल किये गए है तो एक होगा राजनांद गाउं दूसरा होगा आपका दुर्ग होगा तीसरा होगा बिलासपुर और चौथा होगा जगदलपुर यह चार जिले सामिल किये गए है आप एक बार देख भी ले ठीक है कौन- जगदलपूर और दुर्ग, जगदलपूर दुर्ग दो हजार पांच और छे में सामिल किया गया था, यह जो धाती मा का कंसेप्ट है बहुत यूनिक है और बहुत अच्छा कंसेप्ट है, जब तक बच्चे वेस्क नहीं हो जाते हैं, तब तक वो माता की चतरशाय में रहते हैं, और वेस्क होने के बाद फिर उनको रोजगार के लिए और अपने आगे के जीवन के लिए उनको यहां से पलायन करना पड़ता है, तो या रखेगा बच्चों के वेस्क होने तक आपका स्थापित होने तक क्या रहते हैं, यह माता की चतरशाय में या मातरी कुटेर मे रहते हैं, तो यह दूसरा आपका हो गया, और लास्ट हमको देखना है इसके बाद ये दो देश बता ही दियते इसका आखरी हमको देखता है, बाल-बाड़ी ससंसकार केंद्र, अब इसका कंसेप्ट थोड़ा सा अलग है, बाल-बाड़ी आमसे आंगर-बाड़ी जैसे कि जहां बच्चे खिलते हैं वैसा, ठीक है, और सभसंसकार मतलब क्या हुआ, तो देखो क्या होता है, कई महिलाएं जो होती हैं, वर्किंग होती हैं, है ना, मगर उनके पास बच्चे भी होते हैं, ओके, याद रखेगा, इसमें सबसे पहले क्या होगा, जीरो से छे साल तक के बच्चे, जैसे जो अभी जीरो से लेके छे वस्तो, तो मा को बहुत दिक्कत होती हैं कारे करने में, ठीक, बच्चे बहुत परसान करते हैं, खेलते हैं, बहुत सारे ऐसी अक्टिविडीज करेंगे, जिसके लिए मा अगर थोड़ा सा ध्यान गया, तो तो वहाँ पर होगा क्या, तो यहाँ पर क्या होगा, क्या होगा, जब मा जाएंगी काम करने, तो वहीं कारिस्थल पर आपका क्या बना देंगे, बाल बाडी बना देंगे, बाल बाडी में बच्चा सीखेगा, खेलेगा, और खेल खेल में सीखेगा, ठीक है, और वहाँ पर महिलाएं जो working में जाएंगी, उनके लिए केंज सरकार ने विवस्ता कर दी है, कि वहाँ पर वो क्या कर सकती है, वो रोजगार के लिए काम वेगरा भी कर सकती है, तो काम करेंगी तो क्या होगा, उनका काम भी होगा, और बच्चे खेल भी लिए और खिलने के साथ साथ सीख भी गए, तो दोनों चीज़े ही हाँ पर हो जा रही है, केंज सरकार ने लक्ष रखा है, कि साल में कम से कम सौ ऐसे हम लोग क्या करेंगे, महिलाओं को रोजगार प्रदान करेंगे, जो इस क्राइटेरिया में मीट करती है, तो पहली बात हुआ रखना है, 0-6 तक के बच्चे होंगे, ठीक है, इसमें क्या होगा, तो देख लें, 0-6 बच्चे के मांसिक और सारी विकास के लिए ये गठन किया गया है, बालवाडी का गठन किया गया है, केंद के माध्यम से महिलाओं को क्या करेंगे, तो सिलाई, कढ़ाई, भुनाई, आदी का प्रसिशन वहीं पर दिया जाएगा, बच्चे इदर खेल रहे हैं बाजू में, महिलाओं आपकार काम कर रहे हैं, तो इसके लिए आपको याद रखना पड़ेगा, एक मैप से, हमारे यहाद दो जगा है, एक आपका राइपूर में है, और दूसरा आपका बिलासपूर में है, ठीक है, तो इसको थोड़ा सा आपको याद रखना है, बिलासपूर रायपूर में आपका क्या संचाली थोड़ता है, तो बाल बाड़ी सह संसकार केंद्र, यहाँ पर बच्चों को खेल खेल में संसकार प्रदान किया जाते हैं, इसलिए इसका नाम पड़ा है बाल बाड़ी सह संसका केंदर इसको याद रखना है इस तरह तो जो भीभागी संस्थाएं हैं हमारी चार्ठो ये पूरी समाप्त होती है नेक्स जो हमारी क्लास होगी वो होगी हमारी राजसरकार की यूजना है बहुत इंपोर्टेंट है वहां से प्रशना आते हैं आप इसके की पॉइंट्स भी आप चाहें तो याद रख सकते हैं बहुत आसानी से बहुत जल्दी खतम हो जाएंगे जैसे इसमें दो जिले हैं इससे जो पहले वाला था इसमें चार्ठ थे और उससे पहले वाला जो था उसमें पांच जिले तो थोड़ा से अच्छे से पढ़ ले और नोश्रा आप बन आपनी लाद.